दोस्तों अगर आपका वर्टसम नंबर किसी ने ब्लॉक कर दिया है तो कैसे आप खुद को अनब्लॉक करें आज मैं आपको बताने वाला हूँ चिहां दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर यूटूब पर आपको बहुत सारे वीडियो मिलते हैं यहाँ पर आपको दावा किया जाता है कि यह आपको बताएंगे कि कैसे आप इस ट्रिक से खुद को अनब्लॉक कर सकते हैं जी वैसे ही मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ सचा ही बताने वाला हूँ कि यह जो trick आपको बताते हैं वो सच में काम करती है या नहीं करती है तो क्या है उसका काम सबसे पर मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि वो trick कैसे काम करती है कैसे आप खुद को unblock कर सकते हैं जो इन वीडियो में आपको बताया जाता है वो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आप वीडियो देखो, अगर आप वीडियो पर नंबर को अनब्लॉक करना जाते हैं, तो ये वीडियो इसकिप पत करना, लास तक देखना, आज मैं आपको सारी सच्छाई बताऊँगा, कि क्या सच में आप अपने नंबर को अपना नंबर डिलीट करो, अपने एकाउंट का बैक अप लो, और फिर से अपना नंबर एकाउंट क्लियेट करो, और सामने वाले से आपका नंबर अनब्लॉक हो जाएगा, वो कैसे मैं आपको बताता हूँ, आपको बताया जाता है, कि आप अपने वाट्सअप को ओपन करें, ओपन करने के बाद यहां पर आपको अपने ठीडॉट पर क्लिक करके, यहां से सेटिंग पर जाना है, और सबसे पहले आपको चैट पर जाके, आपको चैट बैक अप ले लेना है, अपने वाट्सअप का चैट बैकप यहाँ पर आपको ले लेना है बैकप नाओ आपको अपने Gmail एडी पर बैकप ले लेना है तो आपके सारे messages का आपको बैकप यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है बैकप लेने के बाद आप आपके phone पर जो भी chat होंगी सारी चीज़ होंगी वो आप जब भी दूसरे बार इस app को अपने phone में डालेंगे तो आपकी chat वैकप आजाएगी इसके बाद आपको क्या करना है आपको अपने phone के setting पर जाना है setting पर जाना के बाद आपको account पर जाना है और यहाँ पर एक option है delete my account जहाँ दोस्कों यही option है जिसके बारे में आपको बताने वाला था यह वीडियो में आपको बताया जा रहा है कि यहाँ से आप अपना जो भी WhatsApp नंबर जिसने आपको ब्लोग कर दिया है जो भी आपको WhatsApp नंबर है जो ब्लोग कर दिया है यहाँ पर डाल कर अपना नंबर आप delete my account से अपना जो database अपना number है आप WhatsApp के database से delete कर दीजे आपना पूरा account clear कर दीजे पूरी तरह के से delete कर दीजे इसके बाद क्या होगा जब आप delete करेंगे तो फिर से आपको WhatsApp को install करना अपने phone पे install करने के बाद आपको same उसी number से इस पर sign up करना है उसी number से आपको login करना है और अपना account बनाना है और आपको वहाँ पर option में लेगा chat backup का तो आप अपना जो chat का है backup ले लेंगे और इसके बाद आपका number सामने वाले के phone से unblock हो जाएगा तो इस sentence में इस trick में कितनी सचाइम आपको बता देता हूँ दोस्तों अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपका number unblock नहीं होने वाला है 100% आपको बताने वाला हूँ क्योंकि मैंने इसे try किया है मैंने इसे सारी चीज़े step follow की है मैंने किया है लेकिन मेरा number unblock नहीं हुआ है क्यों नहीं हूँ अउसका region यही है कि आप whatsapp के database से तो number delete कर देते हैं लेकिन जिस user ने आपका number block करके रखाया ना उसके account से आप उस अपने number को delete नहीं कर पाते हैं डेटाबेस के whatsapp के database से तो आपका number उसके server से आपका number तो delete हो जाता है account लेकिन उस बंदे ने आपको block किया है जिस number को उसके account से आपका number नहीं delete होता है वहाँ पर वो account पे आपके होता है आप देख सकते हैं यहाँ पर option होता है black contact, block contact यहाँ पर आपका number रहता है इसी की वज़य से जब आप दोवारा account बनाते हैं फिर भी आपका वर्ट्टर नमबर unblock नहीं होता है तो यही ट्रिक थी जो मैं आपको बताने वाला था कि ऐसा कुछ भी अभी तक possible नहीं हुआ है कि आप खुद के वर्ट्र नमबर को घर बैटे unblock कर सकें जिनने भी वीडियो आपको बता जाती है पूरी तरह से गलत है फेक वीडियो है अगर आप इनको देखकर अपना टाइम बरबाद करते हैं तो बिल्कुल आप ऐसा मत करें यह वीडियो बिल्कुल गलत है अगर ऐसी कोई ट्रिक आती है इन फूचर में तो मैं आपको विच आपको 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 झाल, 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 झाल